हेलो भाई आज मैं आपको दिखलाने वाला हूँ अपाची 165 आरपी यह बहुत ही लिमिटेड डिशन है भाई इसका मात्र 200 यूनिट बनाया बेचने के लिए पूरे भारत बग में पता नहीं हमारे सिटीज में कैसे आ गई खेर मैं आपको इसी बाने इसका फीचर अब यहां देखो के फुली गाड़ी वही है यार वन 60 वाला या फिर 200 वाला देख लो वही गाड़ी है लेकिन इसमें ग्राफिक्स कलर दूसरा यूज करक है तो हैड्लम आप देख लो फुली नहीं वाला जो लॉंच हुआ है वही वाला है दिया गया इसमें यहां पर इसकी लोगों मिल जाता है एक बार मैं आपको जला के देख लायता हूं देख लो यह वाला बंद भी कर सकते हो अपने को इसमें स्वीच इस नहीं नहीं यह वाला आप इसमें आपको स्वीच नहीं मिल जाता साइड आपको ग्राफिक्स देखने को नहीं मिलता सिर्फ यहा प्लेट मौन मिल जाता और यहां पे अपने को इंडिकेटर मिल जाता है इंडिकेटर भाई इतना महेंगा गाड़ी है तो LED देना चाहिए तो कंपनी को खेरब क्या कर सकते हैं और इस तरीगे के अपने को सस्पेंशन मिल जाता है फ्रेंट में टेली देना चाहिए था खेर भाई क्या कर सकते हैं यतना महेंगा है कम से कम ड्यूल चैनल कंपनी को देना चाहिए था मेरे हिसाब से बात करते हो तो यहां पर अपने को 90 राइनटी सेवेंटी यह सबसे अलग लगता यह तो है लेकिन प्राइज बहुत ही महाँगा है मेरे हिसाब से बहुत ही महाँगा है इस तरीके अपने को फ्यूल टैंक मिल जाता है फ्यूल टैंक वही है भाई जुक्ति वाला यहां पे अपने को टीवेस का लोगो मिल जा था टीवेस की रेचिंग दी गई और वनुसिटी वाई की मतलब ग्राफिक्स देख लो इतना सवारा यूज कर अधिए यहां पर 15-year एनवर्सरी एडिश यहां पर एक वहां पर है और इस तरह के ट्रेटिक अंवर्टर यहां पर इंजन काउल कवर इंजन काउल कवर भी देख लो ड्यूल तोन में दिया गया है यहां पर बैजिंग दिया गया है आर्टी एफाई रेस्ट्यून की इसमें किक वेगर आपने को देखने को नहीं मिलत साइड पेनल पर अपने को अपाची की बैजिंग मिल जाती है बाकि इस तरीक के ब्लैक फिनिशिंग मिलता है यहां पर आर्टी 165 आर्पी की बैजिंग मिल जाती है यहां पर भी ग्राफिक्स दिया गया है मतलब यह ब्लू वाइट और रेट का कॉमिनेशन अच्छा लग र खर एक बार मैं गाड़ी स्टार्ट करूंगा तो मैं आपको बतलाओंगा बाकि सीट देख दो ना सीट अपने को डूल तोन में मिल जाता है जो स्पेशल एडिशन में मैंने सीट दिख लाया था आपको वही वाला सीट ही दिया गया है यह ब्लैक और रेट का कॉमिनेशन म बैजिंग दी गई है और इस तरीके अपने को ग्रेवरेल मिल जाता है स्प्लीट में बाकि रियर की बात करते हो तो इस तरी दिखते भाई रियर में थोड़ा यह उधर से लाइट आ रहा है तो साइध आपको सही से नहीं दिख रहा होगा इस तरीके अपने को LED टेल लाइ लगता है रियर प्रफाइल की बात करें तो इसमें अपने को मिलता है रुको में एक बार बत लाही देता हूं आपको इसमें अपने को मिलता है 130 by 70 30R70 मतलब यह 130 है यह 70 और 17 इंच का एलोई मिल जाता है मतलब फ्रंट वाले से रियर वाला टार आपको बहुत ही चोड़ा मिलता है बाकि लेफ्ट की बात करते हो नहीं तो इस तरीके दिखती भाई आपकी आपकी आपाची आर 165 आर पी जैसा उस साइट डिजाइन है वैस से हैंडिल रहेगा तो नहीं दिखेगा बाकि यह सब वही है जो आपको 160 में या फिर 200 में देखने को मिलता है वही है बस ग्राफिक्स उपर से चिपका दिया गया है बाई रैस गाड मैंने आपको दिखला दिया घेर वाला अपने कुछ तरीके मिल जाता है यह यार वही त मेरे हिसाब से नहीं दिया गया साथ से लेकिन इस्टॉल हो सकता है खड़ा है तो इंस्टॉल नहीं होगा बाकि यह अपने को फुली ओपेन वाला मिल जाता है यह काफी अच्छी बात है थोड़ा लगता है देखने में यह अपने को सस्पेंशन मिलता है भाई सोवा रेस सब्सक्राइब करता है मतलब यह तो जैसे अपाची ले तो उससे भी ज्यादा है लेकिन टू अंडेट से कम है भाई बाकि यह बाइक फाइब स्पीड मैनुल गेर बॉक्स के साथ आती है लेकिन इसमें अपने को मिटर कंसोल यह बेसिक वाला मिलता है इस तरीके अपने को मिल जाते हैं यह बला प्रिमियम लगता है देखने में यह वाला बटन हो गया यह लोगी महाई भी में यह पे इंडिकेटर और यह हो गया होन होन मैं आपको हान वाई 160 वाला यह डिया गया है बाकि की की बात करते हो तो की अपने को इस तरीके मिल जाता है एक तरफ टीबेस का लोगो अपर अपने को इंजन किल स्विच मिल जाता है साथ ही यहाँ पर सेल्फ का बटन दिया गया है मिटर कंसोल में में आपको फीचर दिखला आयता हूं देख लो भाई फीचर सीज तरीके निकिशन मिलता है यहाँ पर अपने को स्प्यूटर मिल जाता है यहाँ पर आर पीम एक बार में इंडिकेटर देखने को नहीं मिलता और यहाँ पर कुछ इंडिकेटर भी दिया गया है जब कंपनी ने इतना प्राइज रखा भाई तो 200 वाला वह दे देता है यार मेंटर कंसोल कम से कम फीचर्स तो मिल जाता ना मोट्स वेगरा तो मिल जाता लेकिन भाई क्या कर सकते है कोृस्ट कटिंग बहुत ही जभाए है सब्सक्राइब कर देखने के इंडिकेटर की बात करते हो तो यहाँ पर अपने को अपने को और ली Minute का लैट डिया गया है यही यह बाई इसमें आपको ज्यादा फीचर्स देखने को नहीं मिलता पता नहीं यार कैसे लोग इसको खरीदेंगा इतना पैसा क्यों पे करेंगे इस बाइक पे और यहां पर अपने को मिरर कसने वाला दिया गया यह यह बाइक की जैसे जो ज्यादा रेसिंग करने वाले होते हैं इनको यह बाइक ग्राफिक्स के या फिर लुक के मामले में लेंगे वही खर देंगा मेरे हिसाब से क्योंकि अगर आप यह वाला लेते हो इससे अच्छा टूंडड़ सिसी वाला ले लो बाई और भी बढ़िया लेगा क्योंकि बढ़िया की बात निये पावर फिकर अपने को अ मेरे को तो अलग लग रहा है यार वान सिक्स्टी से इसका एक्जॉस्ट अलग दिया गया मेरे साथ फोड़ा लाउडर ज्यादा है यह वाला लगता है बिल बहुत ही बड़ा दिया गया है बात कर इस बाई के कुछ डैमेंशन की तो इसमें अपने को 12 लेटर का फ्यूल ट सब्सक्राइब कर दो जादा नहीं बात करें तो इसमें अपने को सिटेट मिलता है 800 म का मतलब थोड़ा नाटे कत के भी लोग है तो अराम से यूज कर सकते हैं फाइफ फाइफ आराम से यूज कर सकते वाई उससे कम वाला थोड़ा पैट टिकने लएगा बाकि इसमें अप सब्सक्राइब के लिए मैं बैट जाता हूं कैसे रूखो कि यार सीट का कुष्णिंग साही है वही यार वन सिक्टी जैसा वैसा इसका सेटिंग पोजिशन कुछ उसमें अलग नहीं दिया गया देख लो इस तरीका पैर अपना आ जाता है और मैं बैट रहा हूं तो देख त्वाराम से बैठ सकते हैं लेकिन इस पर थोड़ा एड़स्ट कर सकते हैं चांस रहता है यह मेरे को अच्छा लगता है इस वन सिक्स्टी में मैं स्पेसल ठांक्स बोलना चाहूंगा कुंति मोटर सासाराम को अगर सासाराम या फिर होतास या फिर खासकर ब्यार से वह बि झाल